चलिए आज हम देखेंगे Yogvashishth में वर्णित योग की पद्धति। ठीक है, योग किस तरीके से जो है हम उसको सिद्ध कर सकते हैं, कैसे हम मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं, वो बताया जा रहा है। योग वास्तव में तुरीयावस्था है। यहाँ पर योग को क्या बोला जा रहा है? योग जो है वास्तव में तुरीयावस्था है। तुरीयावस्था अर्थात समाधि की शुरुआत या फिर समाधि की जो प्रारंभिक स्टेज होती है उसको हम बोल सकते हैं। ठीक है, समाधि या समाधि की शुरुआत। यहाँ पर बताया गया तुरीयावस्था का अर्थ समाधि या समाधि की शुरुआत होती है। अब तुरीयावस्था को प्राप्त करने के लिए निम्न पद्धतियों का पालन करें। हम तुरीयावस्था को किस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं, उसके मेथड क्या है, किन पद्धतियों के माध्यम से हम समाधि की अवस्था को प्राप्त कर सकते हैं, वो पॉइंट्स बताए जा रहे हैं। तो कौन कौन से हैं? पहला है एकत्व की भावना, एकत्व की दृढ़ भावना। दूसरा मनोलय और तीसरा है प्राण निरोध। एकत्व की दृढ़ भावना से हम क्या समझते हैं? यानी कि एक तत्व की दृढ़ भावना करना है, एक ही तत्व का बार बार हमको चिंतन मनन करना है। मान लीजिए हम किसी
एक मैम एक तत्व या मतलब भगवान से है क्या? या एक?
हाँ, आप इष्ट को भी ले सकते हैं, आप गुरु को भी ले सकते हैं, ठीक है, जिस पर आपका विश्वास है, जिस चीज को आप मानते हो।
अच्छा।
ठीक है, जैसे कि पातंजलि योग दर्शन में क्या बोला गया है, तत्व प्रतिषेधार्थ में एक तत्व अभ्यास, यानी कि एक तत्व का अभ्यास करिए एक चीज के पीछे, यानी आप किसी महापुरुष को भी ले सकते हैं, किसी गुरु को भी ले सकते हैं या फिर इष्ट को भी ले सकते हैं, जिसको आप मानते हो। ठीक है, तो उस पर हमको क्या है, उसकी भावना करनी है, तभी हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। जैसे कि अभी हमको JRF clear करना है, तो JRF clear करने के लिए जो जो हमारे सिलेबस है उस पर हमको फोकस होना पड़ेगा। ठीक है, उसको फोकस करके हमको पढ़ाई करनी पड़ेगी, बाकी सब चीज को छोड़ना पड़ेगा, तभी हम JRF clear कर पाएंगे। उसी तरीके से अगर हमको मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो हमको इष्ट का जो है ध्यान करना पड़ेगा, है ना, उनको उनके गुणों का बार बार चिंतन मनन करना पड़ेगा, तभी हम मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो बताया जा रहा है एकत्व की दृढ़ भावना। दूसरा है मनोलय। मनोलय अर्थात मन का लीन हो जाना। जो मन चंचल होता है, इधर उधर भटकते रहता है, उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे एकाग्र कर सकते हैं, ठीक है, वो चीजें बताई गई हैं। जब हम एकाग्र होंगे तभी तो हम अपने इष्ट का ध्यान कर पाएंगे। तीसरा बताया जा रहा है प्राण निरोध। अब मन जो है कंट्रोल कैसे होगा, कैसे हम मन को स्थिर कर सकते हैं, तो प्राण निरोध करके अर्थात प्राणायाम के माध्यम से। ठीक है, तो ये दोनों तीनों जो है एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तुरीयावस्था को प्राप्त करने के लिए जो पद्धतियां हैं वो कौन कौन सी हैं? एकत्व की दृढ़ भावना, मनोलय और प्राण निरोध। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसको थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। देखते हैं एकत्व की दृढ़ भावना अर्थात तत्व की दृढ़ भावना से मन शांत होकर विलीन हो जाता है और प्राण का निरोध स्वयं हो जाता है। ठीक है, अर्थात जब हम एक तत्व की दृढ़ भावना करेंगे, एक ही तत्व का विचार करेंगे, एक ही तत्व का हम बार बार ध्यान करेंगे, तो क्या होगा, उससे मन जो है शांत हो जाएगा। मन शांत होगा और विलीन हो जाएगा, किसमें, ब्रह्म में विलीन हो जाएगा। ठीक है, और प्राणों का निरोध जो है स्वयं हो जाता है, यानी प्राण अपने आप ही जो है निरोध हो जाता है, यानी कि रुक जाता है। ठीक है, प्राण निरोध हो गया यानी कि हमने एकत्व की हमें हमारे भीतर एकत्व की दृढ़ भावना आ गई। ठीक है, अब जैसे कि और ये एकत्व की दृढ़ भावना हम किस चीज के लिए कर रहे हैं, बताइए आप लोग।
मैम
मन को कंट्रोल करने के लिए।
समाधि।
ब्रह्म की प्राप्ति।
तुरीयावस्था प्राप्त करते हैं।
हाँ, ये भी बोल सकते हैं। हाँ, ये करेक्ट आंसर है। तुरीयावस्था को प्राप्त करने के लिए ही हम एकत्व की दृढ़ भावना कर रहे हैं। क्वेश्चन आ सकता है कि एकत्व
मैम तो अवस्था समाधि हुई ना, एक ही मतलब है ना, अलग अलग है?
हाँ, समाधि ही है, लेकिन जो ग्रंथ में जो शब्द दिए गए हैं उसी को ही हमको वहां पर लगाना होगा।
जी। जी।
ठीक है, वहां पर दे सकता है कि तुरीयावस्था को प्राप्त करने के लिए समाधि की प्राप्ति, मोक्ष की प्राप्ति, ठीक है, इस तरीके से दे सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट जो वर्ड दिया गया है ग्रंथ में हम उसी को लगाएंगे। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, तुरीयावस्था दिया गया है ना, तो तुरीयावस्था को लगाएंगे।
जी। जी।
ठीक है, इस चीज को आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो भी ग्रंथ में जो वर्ड दिए जा रहे हैं उसको हमको लगाना है, उसको टिक मार्क करना है। चलिए, तो यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है कि एकत्व की दृढ़ भावना हम किसके लिए कर रहे हैं, तो आंसर हो गया तुरीयावस्था के लिए। ठीक है, समाधि को प्राप्त करने के लिए कौन कौन सी पद्धति बताई गई है, तो ऑप्शन दे सकते हैं एकत्व की दृढ़ भावना, मनोलय, प्राण निरोध, उपयुक्त सभी, उपयुक्त में से कोई नहीं। इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, अब एकत्व की दृढ़ भावना के उपाय, अर्थात हम एकत्व की दृढ़ भावना कैसे कर सकते हैं, किस प्रकार से कर सकते हैं, उसके उपाय बताए जा रहे हैं। तो पहला है ब्रह्म भावना, दूसरा अभाव भावना और तीसरा है केवल भावना। ब्रह्म भावना अर्थात यहाँ पर एक ही इष्ट का ध्यान करना है, ब्रह्म का ध्यान करना है, निर्विकार ब्रह्म का आस्तिकता से यहाँ पर लिया जा रहा है। दूसरा है अभाव। अभाव का अर्थ क्या होता है, कमी, अर्थात हमारे पास जो भी है हमको उसमें संतुष्ट रहना है। ठीक है, हम ये प्राप्त कर ले, वो प्राप्त कर ले, इस तरीके से हमको नहीं करना है, यानी कि अभाव की भी भावना करना है। और तीसरा है केवल भावना। ठीक है, केवल भावना अर्थात यहाँ पर प्राण निरोध से बताया जा रहा है।
बार बार हम प्राणों को रोकने का प्रयास करेंगे। तो एकत्व की दृढ़ भावना कैसे होगी? ब्रह्म भावना, अभाव भावना और केवल भावना। ठीक है, ये तीनों उपाय हैं एकत्व की दृढ़ भावना के, ये आप लोग याद रखेंगे। चलिए,
मैम ब्रह्म भावना एक बार समझा दीजिए।
ब्रह्म भावना अर्थात अपने इष्ट का ध्यान करना, नाम से ही स्पष्ट है। ठीक है, यहाँ पर हम ईश्वर प्रणिधान से ले सकते हैं, प्रणव के ध्यान से ले सकते हैं।
मैम।
ठीक है,
मैम एक बार अभाव भावना एक्सप्लेन कर दीजिए।
चलिए, अभाव भावना का अर्थ है कि जो भी हमारे पास है हमको उसमें संतुष्ट रहना है, यानी कि कमी जो चीज की है उसकी उसको उस पर नहीं जाना है। ठीक है, तो वही बोला जा रहा है कि अभाव की भावना करना। और केवल भावना अर्थात प्राण निरोध, जो हम कुंभक लगाते हैं ना, वो कुंभक लगाकर इष्ट का ध्यान करना है। ठीक है, तो तीन प्रकार के जो है उपाय बताए गए हैं एकत्व की दृढ़ भावना के: ब्रह्म भावना, अभाव भावना और केवल भावना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा पॉइंट देखते हैं, मनोलय। मनोलय नाम से ही स्पष्ट है, मन का लीन हो जाना। किसमें? ब्रह्म में। मन ही संसार को उत्पन्न करने तथा चलाने वाला है। ठीक है, सृष्टि की उत्पत्ति मन से हुई है। कौन से प्रकरण में देखे हैं हम, किस प्रकरण में इसका वर्णन मिलता है?
उत्पत्ति।
सृष्टि मन की उत्पत्ति है, कौन से प्रकरण में हमने पढ़ा था?
मैम उत्पत्ति प्रकरण।
या बहुत बढ़िया। ठीक है, तो यहाँ पर भी वही बताया जा रहा है कि जो मन है वो मन जो है, मन से ही संसार उत्पन्न होता है और मन ही जो है वो संसार को चलाने वाला है। मन के शांत हो जाने पर, मन शांत हो जाने पर और प्राणों का स्पंदन जब, अच्छा यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मन कब शांत होगा? जब प्राणों का स्पंदन जो है रुक जाता है। ठीक है, मन ही संसार को उत्पन्न करने तथा चलाने वाला है। मन के शांत हो जाने पर जीव जो है ब्रह्म को प्राप्त होता है। यहाँ पर एक मिस्टेक है, आप लोग ऐड कर लेंगे। मन के शांत हो जाने पर जीव ब्रह्म को प्राप्त हो जाता है या ब्रह्म में लीन हो जाता है और प्राणों का स्पंदन रुक जाता है, अर्थात जो है प्राण वायु जो है वो रुक जाते हैं। ठीक है, देखिए मन की चंचलता जो है तीन गुणों से उत्पन्न होती है ना, सत, रज और तम। उनमें जब असंतुलन उत्पन्न हो जाता है तो जो मन है वो इधर उधर भटकने लगता है। ठीक है, इसलिए मन को कंट्रोल करना बहुत ही जरूरी है।
क्योंकि मन जो है इधर उधर क्यों भटकता है? मन से ही संसार की उत्पन्न हुआ है या उत्पत्ति हुई है ना। मन बोलेगा कुछ देर में कि ये काम कर लेते हैं, घूम के आ जाते हैं, फिर कहीं जाते हैं। तो मन जो है हमको भटकाने का कार्य करता है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब मन शांत होता है, मन स्थिर हो जाता है, तो जो जीव है वो ब्रह्म को प्राप्त हो जाता है। और ब्रह्म को प्राप्त होता है तो प्राणों का जो स्पंदन है, जो प्राणवायु है, वो रुक जाती है। अब मनोलय जो है यानी कि मन स्थिर किस प्रकार से होगा, मन शांत किस प्रकार से होगा, उसके उपाय बताए जा रहे हैं। कौन कौन से हैं देखते हैं। पहला है ज्ञान युक्ति, अर्थात जब हम वास्तविक ज्ञान को जान लेते हैं तब हमारा मन जो है शांत हो जाता है। ये भी मन को जो है लीन करने के उपाय हैं, ठीक है, मन को शांत करने के उपाय हैं। दूसरा है संकल्प भावना, जब हम अपने नियमों का पालन करने का संकल्प लेते हैं, है ना, अच्छे संकल्प यानी कि संकल्प भावना। यहाँ पर ये हो जाएगा भोगों से विरक्ति, जो भी हम संसार के कार्यों में लिप्त रहते हैं, ठीक है, उससे भी वैराग्य धारण कर लेना। जब हम वैराग्य धारण कर लेते हैं तब भी हमारा मन शांत हो जाता है। वासना का त्याग, अहंकार
मैम
मैम।
का त्याग। हाँ जी, क्या बोल रहे हैं?
फास्ट हो रहा है। मैम बहुत हो रहा है, थोड़ा स्लो करो।
अच्छा ठीक है। देखिए यहाँ पर ये बताया जा रहा है मनोलय के उपाय, यानी कि हम मन को कैसे शांत रख सकते हैं, मन को कैसे स्थिर रख सकते हैं। जैसे हमने अभी एकत्व की दृढ़ भावना के उपाय देखे ना, कि हम एकत्व की दृढ़ भावना किस तरीके से कर सकते हैं, ब्रह्म भावना के माध्यम से, अभाव भावना के माध्यम से, केवल भावना के माध्यम से। उसी प्रकार यहाँ पर मनोलय के उपाय बताए जा रहे हैं। तो कौन कौन से हैं? ज्ञान युक्ति। ज्ञान युक्ति अर्थात जब हम ब्रह्म को जान लेते हैं, ठीक है, वास्तविक ज्ञान को जान लेते हैं कि ये संसार कुछ ही समय के लिए, एक समय के बाद इसका जो है नाश हो जाएगा, ये संसार जो है खत्म हो जाएगा, केवल ईश्वर की ही सत्ता व्याप्त रहेगी। ये है राइट नॉलेज, यथार्थ ज्ञान इसी को ही बोला जाता है, जब हम अपने स्वयं का साक्षात्कार कर लेते हैं, ठीक है, अपने अंतःकरण से वैराग्य धारण करते हुए जो पुरुष है, आत्मा का ज्ञान हमको प्राप्त हो जाता है। इसलिए बोला जा रहा है कि ज्ञान युक्त, ज्ञान के माध्यम से जो है मन शांत हो जाता है। संकल्प भावना, जब हम अपने नियमों का पालन करने के लिए, अपने व्रतों का पालन करने के लिए, उसको पालन करने के लिए संकल्पित होते हैं कि आज हम 4 बजे उठ रहे हैं तो डेली हम 4 बजे उठेंगे ही, ये हमारा संकल्प होना चाहिए। आज हमको ये टॉपिक कंप्लीट करना है तो आज हम इसको किसी भी हालत में कंप्लीट करके रहेंगे। इस तरह से जब हम संकल्प करते हैं और उसको फॉलो करते हुए उस कार्य को पूरा करते हैं, उससे भी जो है हमारा मन शांत होता है, ठीक है। फिर तीसरा बताया गया है भोगों से विरक्ति। भोगों से विरक्ति अर्थात जो है मोह माया है ना, लोभ क्रोध मोह, ये सब जो है कार्यों में हम लिप्त रहते हैं, ठीक है, काम वासना के इसमें लिप्त रहते हैं। तो जब उससे भी वैराग्य होता है, जब हम उन चीजों से दूर हटने लगते हैं, तब भी हमारा मन जो है शांत हो जाता है।
चौथा है वासना का त्याग, ठीक है, जो भी हमारी इच्छाएं हैं, कामनाएं हैं, जब हम उसका त्याग कर देते हैं और केवल ईश्वर की भक्ति भावना में रहते हैं, तब भी हमारा मन शांत हो जाता है। अहंकार का त्याग, ये तो सही बात है, जब हम अपने अहंकार का त्याग करते हैं, मैं की भावना का त्याग कर देते हैं, है ना, तब भी हमारा जो मन है शांत हो जाता है। असंग का त्याग, असंग का त्याग अर्थात बुरी संगति, ठीक है, बुरी संगति का जब हम त्याग करके साधुओं की संगति करते हैं, उससे भी जो है हमारा मन शांत हो जाता है। कर्तव्य भाव का त्याग अर्थात जो भी हम कार्य कर रहे हैं या हमारे द्वारा जो भी कार्य हो रहा है, हम ईश्वर के माध्यम से उस कार्य को कर रहे हैं, तो इस भावना का जब हम त्याग कर देते हैं, उससे भी हमारा मन शांत होता है। सर्व त्याग अर्थात सभी चीजों का त्याग कर देते हैं, संसार से पूरी तरह से डिटैच हो जाना, ठीक है, तब भी हमारा जो मन है शांत होता है। समाधि का अभ्यास, बार बार हम जो है समाधि को प्राप्त करने के लिए जो भी यम नियम बताए गए हैं, क्रिया योग बताए गए हैं, जब हम उनको प्राप्त करने के लिए अर्थात मोक्ष को प्राप्त करने के लिए बार बार अभ्यास करते हैं, उससे भी जो है मन शांत होता है। लय क्रिया अर्थात चित्त का पूर्ण रूप से लीन हो जाना जो है लय कहलाता है, अर्थात समाधि की अवस्था को प्राप्त कर लेना, ठीक है। जब हम ये सारी चीजें करते हैं तो उससे भी हमारा मन शांत हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मनोलय के उपाय बताए गए हैं। क्वेश्चन आएगा, मनोलय के उपाय हैं ज्ञान युक्ति, ठीक है, फिर दे देगा वैराग्य भावना, और दे सकता है इसमें संकल्प की भावना, ए व बी दोनों, ओनली सी। तो आंसर क्या हो जाएगा बताइए? केवल सी, तो इसमें से कौन सा आंसर होगा?
ए और बी।
हाँ, फिर ऐसा भी पूछा जा सकता है कि मनोलय के उपाय नहीं है, ठीक है, तो ज्ञान युक्ति दे दिया, भोगों से विरक्ति, अहंकार का त्याग, प्राण निरोध। क्या होगा? मनोलय के उपाय नहीं है आंसर।
निरोध।
प्राण निरोध।
बहुत बढ़िया, इसी तरीके से हाँ, ऐसे करके इसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फिर इसे सीक्वेंस में भी दे सकते हैं, ठीक है, या कौन कौन से उपाय हैं, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है।
प्राण निरोध।
तो हमने देखा एकत्व की दृढ़ भावना और दूसरा देखा हमने मनोलय के क्या क्या उपाय हैं।
सर्व
अब तीसरा हम देखेंगे प्राण निरोध।
मैम सर्वत्याग में क्या ने?
सभी चीजों का त्याग कर देना, जो भी हमारी सुख सुविधाएं या हम संसार में रहते हुए जो भी साधनों का उपयोग कर रहे हैं, उन सभी चीजों का त्याग कर देना।
ओके।
ठीक है, चाहे वो रिश्ते हों, नाते हों, यानी कि हर चीजों से डिटैच हो जाना।
मैम कर्तव्य भाव का त्याग मतलब?
कर्तव्य भाव का त्याग मतलब जो भी हम कर्म कर रहे हैं, जो भी कार्य कर रहे हैं कर्तव्य की भावना से, उसका भी त्याग कर देना कि ये सारी चीजें मैं नहीं कर रहा हूँ, केवल ईश्वर करा रहे हैं, मैं तो निमित्त मात्र हूँ। यानी कि हम अपने आप को एक कठपुतली की तरह समझें, जिधर जिधर, जैसे कि बोलते हैं ना, इस संसार में ईश्वर की मर्जी के बिना एक पत्ता भी नहीं डोलता, उसी प्रकार से। ठीक है, तो हम अपने कर्तव्य भावना का भी जब त्याग कर देते हैं तो उससे भी हमारा मन शांत हो जाता है। कभी कभी ऐसा आता है ना कि ये मेरा कर्तव्य था, मैंने ये कार्य किया लेकिन मुझे इम्पोर्टेंस नहीं मिला, उससे भी जो है हमारा मन विचलित हो जाता है। तो जब हम इन भावनाओं का भी त्याग कर देंगे तो उससे भी जो है हमारा मन शांत हो जाएगा।
ओके। मैम एक और समाधि का अभ्यास।
समाधि का अभ्यास, जैसे कि अभी हम क्या कर रहे हैं, ये सब जो उपाय देख रहे हैं समाधि को प्राप्त करने के ही लिए तो उपाय देख रहे हैं ना। तो इन सब चीज का जब हम बार बार अभ्यास करेंगे, है ना, वैराग्य को धारण करेंगे, उससे भी जो है हमारा मन शांत होगा। ठीक है, आप लोग देखे होंगे जब हम क्या बोलते हैं, योग में जीवन जीते हैं, जैसे कि जिन जिन नियमों का पालन करने के लिए बोला गया है, सुबह उठिए, स्नान वगैरह करके आप जो है ध्यान, आसन, प्राणायाम का अभ्यास करिए, तो उस दिन कुछ अलग ही अनुभूति होगा। जैसे कि नियम है कि मतलब स्नान करके ही आप कुछ खाइए, है ना, और जब बिना स्नान किए हम खाते हैं उस दिन आप लोग देखिएगा कैसे लगता है, और जिस दिन स्नान करके जब हम भोजन ग्रहण करते हैं उस दिन देखिएगा कैसे लगता है। ठीक है, उसी तरीके से यहाँ पर जो बताया जा रहा है कि मतलब हम जो जो उसमें नियम बताए गए हैं उन सब का बार बार अभ्यास करें, तभी हम उस अवस्था को पार पहुंच पाएंगे, पार कर पाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो योग जो है, हाँ
मैम आपने ना ये, कोई बात नहीं मैम, लास्ट में पूछ लूंगी मैं। ओके, आप बताइए आप।
ठीक है, योग केवल जो है पढ़ने का विषय नहीं है, आप लोग ध्यान रखें, पढ़ने के साथ साथ उसको अपने जीवन में भी अप्लाई करें। जो जो बातें कही जाती हैं, जो जो रूल्स बताए जाते हैं, आप लोग खुद अनुभव करेंगे कि आपके जीवन में क्या चेंजेस आ रहे हैं। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। तीसरा जो है प्राण निरोध, यहाँ पर ये तीसरा हो जाएगा ना।
हाँ जी मैम।
जिस प्रकार पंखे का हिलना बंद होते ही हवा चलना बंद हो जाती है, एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है। उसी प्रकार प्राण की गति रुक जाने पर भी मन शांत हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर एग्जाम्पल दिया जा रहा है कि जैसे ही पंखे का हिलना बंद हो जाता है, हवा चलना भी बंद हो जाती है, ठीक है। या पेड़ पौधे जिस दिन नहीं चलते उस दिन ऐसा लगता है कि हवा चल ही नहीं रहा है। उसी प्रकार प्राण की गति रुक जाने पर मन भी शांत हो जाता होगा। आप लोग फील किए होंगे, अनुभव किए होंगे कि जब हम प्राणायाम करते हैं और जब कुंभक करते हैं तो जितने भी हमारे मन में विचार चल रहे होते हैं, पूरा ध्यान हमारा कहाँ चला जाता है, जहाँ पर हम श्वासों को रोक कर रखे हुए हैं, तो कुछ भी विचार नहीं आते हैं। तो जब विचार नहीं आ रहे हैं उसका मतलब क्या है, हमारा मन शांत हो गया है, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है कि प्राण की गति रुक जाने पर भी जो है मन शांत हो जाता है। अब यहाँ पर नेक्स्ट बताया जा रहा है प्राण निरोध के उपाय, किन किन माध्यमों से हम अपने प्राण का निरोध कर सकते हैं, ठीक है। तो पूरक, रेचक, कुंभक आदि के अभ्यास से मेरु के समान स्थिर हो जाना। मेरु अर्थात यहाँ पर मेरु पर्वत, एक मेरुदंड से भी ले सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से यहाँ पर पर्वत की बात कही गई है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। मेरु पर्वत की बात की जा रही है। पूरक, रेचक, कुंभक, जैसे कि मैं अभी बोली कि जैसे ही हम प्राणायाम करते हैं, पूरक, रेचक, कुंभक करते हैं, उसमें हम क्या करते हैं, श्वासों का ध्यान करते हैं। और जैसे ही हम कुंभक, जब भी हम अगर मान लीजिए अनुलोम विलोम हम कर रहे हैं, फिर भी हमारे मन में कुछ कुछ चलते रहता है। इधर हम प्राणायाम कर तो रहे हैं, लेकिन जो हमारे मन में विचार चल रहे हैं हमारा ध्यान उस पर होता है। लेकिन जैसे ही हम कुंभक का अभ्यास लगाते हैं, पूरा ध्यान हमारा श्वासों पर हो जाता है कि हम कितने सेकंड तक रोक सकते हैं, कितने मिनट तक रोक सकते हैं। उस टाइम पर जो है मन मस्तिष्क में कुछ भी विचार नहीं चलते। आप लोग खुद फील किए होंगे, उस समय जो है हमारा मन शांत हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट जो बताया जा रहा है कि हम प्राण निरोध के उपाय, यानी कि प्राणों को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, चित्त को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो पूरक, रेचक, कुंभक आदि के अभ्यास से मेरु के समान स्थिर हो जाता है। कौन स्थिर हो जाता है? हमारा चित्त स्थिर हो जाता है, ठीक है। तो ये एक उपाय हो गया। आगे बढ़ते हैं। पूरक के अभ्यास से मेरु के समान स्थिर हो जाना, ठीक है। कुंभक के अभ्यास से प्राण का स्तंभित हो जाना, है ना, अर्थात प्राण को जो है स्तंभ हो जाना, प्राण रुक जाता है और हम स्थिर हो जाते हैं, ठीक है। वैराग्य के अभ्यास से जो है हम प्राण निरोध कर सकते हैं, सबसे डिटैच होकर, है ना। जब हम क्या बोलते हैं, सबसे दूर हटने लगते हैं तो हमारा मन जो है ऑटोमेटिक ही शांत होने लगता है, क्योंकि उसमें फिर जब हम दूर होने लगते हैं तो हमारे मन में किसी से रिलेटेड कोई विचार आते ही नहीं है, है ना। तो विचार जब नहीं आते हैं तो ऑटोमेटिक जो है हमारा मन शांत हो जाता है।
और नेक्स्ट देखते हैं परम कल्याण का ध्यान। परम कल्याण का ध्यान अर्थात हम ईश्वर का ध्यान करते हैं। व्यसन है यानी कि जो भी इससे क्या होता है, जब हम प्राणों का निरोध करते हैं, ठीक है, तो जो नशे की लत है वो भी दूर हो जाती है। निरोध की विशेष युक्ति अर्थात प्राण वायु जो है उसका निरोध हो जाता है। परमार्थ ज्ञान अर्थात परमात्मा का ज्ञान हमें प्राप्त हो जाता है। शास्त्र और सज्जनों का संग, हम अच्छे अच्छे शास्त्रों का अध्ययन करते हैं, सज्जनों का संग जब करते हैं उससे भी हमारा जो मन है वो शांत हो जाता है। वैराग्य और अभ्यास, ये हम उसमें भी देखे हैं, मनोलय के उपाय में भी देखे हैं, जब हम वैराग्य और अभ्यास को बार बार दोहराते हैं, इसका अभ्यास करते हैं, तो हमारा मन शांत हो जाता है। सांसारिक प्रवृत्तियां से मन को हटाना अर्थात संसार में जो भी कार्य हो रहे हैं या संसार से पूरी तरीके से अपने मन को हटा लेना, डिटैच हो जाना, ठीक है, उससे जो है हमारा मन जो है वो शांत हो जाता है। इस प्रकार प्राण निरोध के अभ्यास से प्राण का लय होने पर मन की क्रिया शांत हो जाती है और निर्वाण पद की प्राप्ति होती है, अर्थात मोक्ष की प्राप्ति होती है। ठीक है, किस प्रकार? अभ्यास से, प्राण निरोध के अभ्यास से अर्थात प्राणायाम के अभ्यास से प्राण का लय होने पर मन की क्रिया जो है वो शांत हो जाती है। जब हम कंटिन्यू प्राणायाम का अभ्यास करते जाते हैं तो मन हमारा शांत हो जाता है और निर्वाण पद की प्राप्ति होती है। इसलिए आसनों से ज्यादा प्राणायाम को इफेक्टिव बताया गया है। आसन तो है ही, लेकिन उससे ऊपर जो है आसन हमारे बाहरी भाग पर जो है कार्य करते हैं, साथ ही साथ इंटरनल पार्ट पर, लेकिन प्राणायाम उससे भी ज्यादा इफेक्टिव है। तो प्राणायाम का भी अभ्यास हमें लगभग आधे घंटे से 1 घंटे तक के करना ही चाहिए। हम क्या करते हैं, आसन खूब कर लेते हैं और 10 मिनट 15 मिनट बस प्राणायाम किए, फिर हो गया हमारा योग। तो जितना हम आसन कर रहे हैं उससे डबल टाइम जो है हमको प्राणायाम को देना चाहिए। आप खुद फील करेंगे कि हमको अलग से ही एक शक्ति का जो है अनुभव हो रहा है, अपने आप को ऊर्जावान एनर्जी फील करेंगे। ठीक है, तो वही सारी चीजें यहाँ पर बताई जा रही हैं। क्लियर है? आगे बढ़े?
<clears throat> Ma'am,
Yes ma'am.
चलिए, हाँ,
यहाँ पर दिया जो है ना कि कुंभक के अभ्यास से प्राण का स्तंभित करना वैराग्य है। तो इसमें कुंभक यानी प्राणायाम या सिर्फ कुंभक, मतलब सांस को रोकना?
यहाँ पर प्राणायाम, हाँ, सार कुंभक की ही बात की जा रही है। स्टार्टिंग में आप क्या करेंगे, पहले तो आप केवल पूरक और रेचक करेंगे। जब आप उसमें समर्थ हो जाएं तो फिर आप कुंभक का अभ्यास करिए।
हाँ।
और कुंभक तो
अच्छा, मतलब यहाँ सांस को रोकना है, इसका मतलब कुंभक का।
हाँ, श्वासों पर नियंत्रण करना है। और कुंभक प्राणायाम भी बोल सकते हैं इसको।
प्राणायाम नहीं है।
कुंभक का अभ्यास प्राणायाम ही तो हुआ ना, प्राणों का आयाम हम बार बार।
अच्छा, नहीं कुंभक, हाँ बराबर है आपकी बात, लेकिन हठ ग्रंथों में कुंभक कहा है ना प्राणायाम को, इसके लिए मुझे लगा ऐसा।
हाँ हाँ, वहां पर भी कुंभक के प्रकार बताए गए हैं, केवल कुंभक और सहित कुंभक।
हाँ
सहित कुंभक में हम जो है रेचक पूरक करते हैं, ठीक है। और केवल कुंभक में केवल हम केवल कुंभक का प्रयास करते हैं,
हाँ, अच्छा।
ठीक है। तो कुंभक पर का प्रयास करने में सामर्थ्यता तभी प्राप्त होगी जब हम क्या बोलते हैं पूरक और रेचक कर पाएंगे।
हाँ, तो यहाँ प्राणायाम भी ले सकते हैं, यहाँ पर ये अर्थ कुंभक।
हाँ, ले सकते हैं।
अच्छा, thank you.
Okay Neeta ma'am, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे आचार्य सुख का आख्यान, ठीक है। आचार्य सुख जो है यहाँ पर अपने कथा के माध्यम से जो है प्रभु श्री राम और गुरु वशिष्ठ के बीच जो वार्तालाप हो रही है और उनके जो पुत्र रहते हैं, नहीं, आचार्य सुख जी जो है वो अपने पिता से वेद व्यास जी से जो है मोक्ष को लेकर क्वेश्चन करते हैं। तो उन्हीं चीजों को यहाँ पर बताया जा रहा है कि मोक्ष से संबंधित वो कौन कौन से प्रश्न करते हैं, ठीक है। तो आचार्य सुख का आख्यान कौन से प्रकरण में दिया गया है, क्वेश्चन बनेगा तो मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण में। कौन सा प्रकरण है, कौन से नंबर का प्रकरण है मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण, बताइए।
दूसरे में।
Second number.
हाँ, तो क्वेश्चन आएगा कि आचार्य शुक का आख्यान किस प्रकरण में दिया गया है, तो आंसर क्या होगा?
Second number. वैराग्य प्रकरण।
हाँ,
मुमुक्ष प्रकरण, मुमुक्ष व्यवहार प्रकरण।
वैराग्य प्रकरण किसने बोला?
जी मैम, मैंने बोल दिया।
मैंने नाम बताइए।
मैम मैंने लकी।
ओके, यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण। तो जागृत अवस्था में होकर क्लास अटेंड करिए, ठीक है। चलिए, ये हमने पहले ही पढ़ा हुआ है कि प्रथम वैराग्य प्रकरण में उपनयन संस्कार के बाद जो है भगवान श्री राम को जब वो गुरुकुल जाते हैं, अध्ययन अर्जित करते हैं, विद्या अर्जित करते हैं, उसके बाद जब उनका जो है अध्ययन समाप्त हो जाता है तो वो वापस लौटते हैं। वापस लौटने के बाद जब वो नगर में आते हैं तो देखते हैं कि बहुत सारे जो है लोग हैं दुखी हैं, पीड़ित हैं, है ना। और जो मेरे पिताश्री हैं वो सबको मतलब अच्छे से रखते भी हैं, सबके कार्यों को संभालते हैं, देख रेख करते हैं, फिर भी जो लोग हैं वो किस तरह से जो है इन सब चीजों में डूबे हुए हैं, ठीक है। वो बोलते हैं कि वैभव, राज्य, देह और आकांक्षा, इन सब का क्या उपयोग है इस संसार में, क्योंकि कुछ समय के बाद तो इन सब चीजों का नाश हो जाना है।
तो इस तरह से जो है उनके मन में वैराग्य धारण होता है, ठीक है। तब वे अपने गुरु वशिष्ठ जी से और विश्वामित्र जी से निवेदन करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि जो भी मेरे मन में प्रश्न उठे हैं उन प्रश्नों को आप कृपा करके दूर करिए, ठीक। फिर दूसरे प्रकरण में यानी कि मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण में जो गुरु विश्वामित्र जी हैं वो वशिष्ठ जी को आदेश देते हैं कि आप जो राम के मन में जो प्रश्न उठे हैं उनको आप उत्तर देकर उनकी जो है मन को शांत करिए, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं हम वैराग्य प्रकरण में ही जब इस तरह से वो क्वेश्चन करते हैं सभा में, जब सब लोग उपस्थित रहते हैं वहां पर, ठीक है, तो जब वो क्वेश्चन करते हैं तो उनके वाक्यों को सुनकर सभा में जितने भी उपस्थित रहते हैं वहां पर, ऋषि हो गए, नारद जी हो गए, विश्वामित्र जी, वशिष्ठ जी, ठीक है, वे सभी उनके बातों को सुनते हैं, प्रश्नों को सुनते हैं। उसके बाद प्रसन्न होकर श्री राम जी के वचनों की तारीफ करते हैं, प्रशंसा करते हैं। यहाँ पर वही बताया जा रहा है कि वैराग्य प्रकरण में श्री राम के द्वारा ज्ञान से परिपूर्ण वैराग्य को उत्पन्न करने वाले अनेक वाक्यों को कहा गया, ठीक है। जो वैराग्य उनके मन में उठता है उनसे रिलेटेड वो प्रश्न करते हैं सभा में सभी उपस्थित क्या बोला जाएगा यहाँ पर अतिथियों को, ठीक है, ऋषि जो उपस्थित रहते हैं, नारद जी, विश्वामित्र जी, ठीक है, इन सब से वो क्वेश्चन करते हैं। ये सब उनके प्रश्नों को सुनते हैं। प्रश्न सुनने के बाद जो है सभी प्रसन्न होते हैं और उसके बाद उनके वचनों की प्रशंसा करते हैं कि आपने ऐसा प्रश्न पूछा। उसके बाद विश्वामित्र जी कहते हैं कि हे ज्ञान श्रेष्ठ, आपके लिए इस ब्रह्मांड में कुछ भी जानने योग्य शेष नहीं बना, अर्थात आपने अपनी सूक्ष्म बुद्धि से सब कुछ जान दिया है, केवल संदेह और अविश्वास रूपी मलिनता के मार्जन की आवश्यकता है। अर्थात विश्वामित्र जी प्रभु श्री राम को कहते हैं हे ज्ञान श्रेष्ठ करके संबोधित करते हैं कि ब्रह्मांड में ऐसा कुछ भी नहीं बचा है, ऐसा कुछ भी शेष नहीं है जिसको आप ना जानते हो, ठीक है, क्योंकि भगवान जी तो प्रभु विष्णु जी का अवतार है ना, सब कुछ वो जानते हैं। तो यहाँ पर वो वही बात बोल रहे हैं कि आपने अपनी सूक्ष्म बुद्धि से सब कुछ जान लिया है, केवल संदेह और अविश्वास रूपी मलिनता के मार्जन की आवश्यकता है। अर्थात जो आपको डाउट है, ठीक है, माया के कारण आप जो बोल रहे हैं कि ये सब चीज नष्ट हो जाएगा, इन सब चीजों की क्या आवश्यकता है, तो जो संदेह है, जो डाउट है, उसको क्लियर करना बस बाकी है बोल रहे हैं, ठीक है। मार्जन यानी कि उसको सफाई करने की आवश्यकता है, अर्थात उसको दूर करने की आवश्यकता है।
अब नेक्स्ट बोल रहे हैं यहाँ पर भगवान वेद व्यास के पुत्र आचार्य शुक थे, ठीक है, उनको भी सुख के समान आपने भी सब कुछ जान लिया, केवल विश्रांति की अपेक्षा है। विश्रांति अर्थात शांति की अपेक्षा है, अर्थात जो भी आपने जान लिया है। यहाँ पर विश्वामित्र जी बोल रहे हैं कि भगवान वेद व्यास के पुत्र जो थे आचार्य सुख थे, वे भी सब कुछ जानते थे, लेकिन उनके मन में भी डाउट था कि मेरे को जो है यह तत्व ज्ञान प्राप्त हुआ है कि नहीं, यथार्थ ज्ञान मेरे को प्राप्त हुआ। ऐसे जब हम योग करते हैं तो हमको भी कभी कभी डाउट हो जाता है ना कि हम सही तरीके से कर रहे हैं कि नहीं, या जो भी हम इसको सही मेथड से कर रहे हैं कि नहीं, या सही तरीके से फॉलो कर रहे हैं कि नहीं। तो इस तरीके से उनको भी डाउट हो जाता है, ठीक है, कि मैं क्या बोलते हैं ये कैसे हो सकता है, ये सब चीज़। तो बोलते हैं वहां पर कि आप सब चीज़ जानते हैं, केवल आपको संदेश है, वो भी संदेह है, क्यों? माया के कारण। तो केवल अपने मन को शांत करना है आपको। फिर नेक्स्ट इसमें बोला जा रहा है अतीन्द्रिय वस्तुओं के संदर्भ में स्वयं प्राप्त ज्ञान में मन विश्रांति को प्राप्त नहीं हो पाता है। ज्यादा भोग विलास की वस्तुएं ये सब चीज को हम देखते हैं, ठीक है, स्वयं के प्राप्त ज्ञान में कभी कभी जो है डाउट उत्पन्न हो जाता है, इस कारण जो है मन शांत नहीं हो पाता है। यही वह परमात्मा स्वरूप वस्तु है, ऐसा विश्वास नहीं हो पाता। यानी कि ये बोला जा रहा है कि हमको विश्वास ही नहीं हो पाता कि जो भी हम अपने ज्ञान के माध्यम से जान रहे हैं वो सही हम जान रहे हैं या नहीं, ऐसा करके हमको विश्वास नहीं हो पाता, ऐसा बोला जा रहा है। फिर यहाँ पर जो है सुख का पिता से प्रश्न है, अर्थात सुख जी जो है वो अपने पिता वेद व्यास जी से प्रश्न पूछते हैं। क्या क्या प्रश्न पूछते हैं देखते हैं। यह संसार रूपी आडंबर कैसे उत्पन्न हुआ है? यह संसार रूपी आडंबर कैसे उत्पन्न हुआ है? कब यह प्रसम अर्थात विनाश को प्राप्त होता है? यह कितना बड़ा है? कितने काल तक रहेगा? और यह किसका है? ठीक है, ऐसा सुख जी अपने पिता से वेद व्यास जी से प्रश्न कर रहे हैं। तब उनके पिताजी जो है आंसर करते हैं कि यह जो संसार रूपी आडंबर है वो किससे उत्पन्न हुआ है? अंतःकरण से उत्पन्न हुआ है। अंतःकरण अर्थात क्या होता है आप लोग बताइए।
मन, बुद्धि, अहंकार।
और एक है चित्त। अंतःकरण चतुष्टय आप लोग पढ़ेंगे योग दर्शन में, तो क्वेश्चन आता है अंतःकरण चतुष्टय क्या है, तो मन, बुद्धि, अहंकार और चित्त। ठीक है, तो यही यहाँ पर बोला जा रहा है कि यह संसार जो है किससे उत्पन्न हुआ है? अंतःकरण से उत्पन्न हुआ है। यह कब विनाश होगा? जब अंतःकरण का नाश हो जाएगा। ठीक है, मन, बुद्धि, अहंकार का नाश हो जाएगा, जब चित्त जो है अपने वास्तविक स्वरूप में स्थित होगा, तभी इस संसार का अंत होगा। यह कितना बड़ा है? तो यह तीनों काल से जो है बाधित होते चला आ रहा है। ठीक है, तीनों काल अर्थात जो है क्या समझेंगे हम इसमें तीनों काल में?
मैम इसमें सतयुग त्रेता आएंगे क्या?
हाँ ठीक है,
जी।
कितने काल तक रहेगा? प्रलय काल तक रहेगा। यह किसका है, अर्थात यह संसार किसका है? तो निर्विकार ब्रह्म का है, ईश्वर का है। इस तरीके से वो अपने पिता से क्वेश्चन करते हैं और उनके पिताजी इन सब क्वेश्चन का आंसर देते हैं। फिर भी उनका मन शांत नहीं होता है। ठीक है, तो फिर वो क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है, कृष्ण द्वैपायन जी के द्वारा दिए गए उत्तर से शुक ने कहा, यह सब तो मैं पहले से ही जानता था, आपके उपदेश से मुझे कुछ अतिरिक्त प्राप्त नहीं हुआ है। ठीक है, अर्थात जब कृष्ण द्वैपायन जी के द्वारा जो है उत्तर दिया गया, जो जो शुक जी ने प्रश्न किया था, उसके बाद उन उत्तरों को सुनकर शुक जी बोलते हैं कि ये सारे उपदेश तो मैं पहले से ही जानता हूँ, ये ज्ञान तो मुझे पहले से ही है, लेकिन आपने मुझे कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज नहीं दिया। उसके बाद व्यास जी कहते हैं कि हे पुत्र, मैं तुम्हारे प्रश्न का उत्तर तत्वतः नहीं जानता हूँ। ठीक है, उसके बाद वो बोलते हैं कि पृथ्वी लोक पर महाराजा जनक हैं, जो जानने योग्य सभी पदार्थों को यथावत जानते हैं, वह तुम्हारे प्रश्न का तत्वतः उत्तर देंगे। अर्थात तुम जो प्रश्न कर रहे हो उसका सही सही उत्तर वो देंगे, तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर मैं नहीं दे सकता। तो वो बोल रहे हैं कि आप पृथ्वी लोक में जाओ, वहां पर महाराजा जनक से जो है आप अपने प्रश्न के उत्तर जान सकते हैं। उसके बाद जो है शुक जो है राजा जनक की नगरी विदेह पहुंचते हैं। राजा जनक के द्वारा पूर्व वृतांत परिचित था, यानी कि राजा जनक को पहले से ही पता था कि शुक जी उनके पास आने वाले हैं करके। ठीक है, तो यहाँ पर वही बताया जा रहा है कि तदंतर शुक राजा जनक की नगरी विदेह पहुंचते हैं। फिर राजा जनक द्वारा पूर्व वृतांत परिचित था, इसलिए वे शुक को 7 दिन द्वार पर, उसके पश्चात 7 दिन आंगन में और 7 दिन अंतःपुर में प्रतीक्षा कराते हैं। ठीक है, राजा जनक जी के यहाँ शुक जी पहुंचते हैं अपने प्रश्नों का उत्तर लेने के लिए। राजा जनक जी को पहले से ही ज्ञान था कि शुक जी मेरे पास आने वाले हैं। ठीक है, इसलिए वो शुक जी को 7 दिन द्वार पर, 7 दिन आंगन में और 7 दिन अंतःपुर में प्रतीक्षा कराते हैं। अर्थात 21 दिन तक वो उनको प्रतीक्षा कराते हैं, मिलने नहीं आते हैं उनसे कि जैसे ही आए शुक जी और तुरंत राजा जनक जी जो है मिलने आ गए, ऐसा नहीं होता। उनके धैर्य की परीक्षा लेते हैं कि जो जिन प्रश्नों के वे उत्तर जानना चाहते हैं तो वास्तव में वो जानने योग्य है या नहीं, कितना धैर्य है उन प्रश्नों के उत्तर को जानने के लिए। इस तरीके से राजा जनक जी जो है शुक की परीक्षा लेते हैं। ठीक है, इसलिए वो 7 दिन कहाँ पर? द्वार पर, और 7 दिन आंगन में और 7 दिन अंतःपुर में, यानी कि कक्ष में, ठीक है, प्रतीक्षा कराते हैं, वेट कराते हैं उनको।
जब वो अंतःपुर में जाते हैं, कौन? सुख जी जाते हैं, तो भोग विलास की सामग्रियों से सुख के मानसिक स्तर का परीक्षण करने के पश्चात सुख के सम्मुख उपस्थित होते हैं। अर्थात अंतःपुर में बहुत सारी भोग विलास की वस्तुएं रहती हैं, अर्थात अच्छे अच्छे खाने रहते हैं, वस्त्र पहनने को रहते हैं, सोने के लिए अच्छे से जो है बेड वगैरह रहते हैं। तो इन सारे चीजों से वो उनको लालच देने की कोशिश करते हैं, ठीक है। लेकिन इन सब के जो है चक्कर में सुख जी नहीं पड़ते हैं। उसके पश्चात राजा जनक जी जो है उनके सम्मुख उपस्थित होते हैं। सुख के द्वारा वही प्रश्न और राजा जनक के द्वारा वही उत्तर दिया गया जो व्यास जी के द्वारा दिया गया। अर्थात सुख जी ने वही क्वेश्चन किया जो उन्होंने अपने पिताजी से किया हुआ था, तो राजा जनक जी से भी उन्होंने सेम क्वेश्चन किया, और जैसे ही वेदव्यास जी ने उनको उत्तर दिया था सेम आंसर जो है राजा जनक जी भी देते हैं। तो उसके बाद सुख कहते हैं, तत्पश्चात सुख कहते हैं कि जो उपदेश आप लोगों ने दिया है वही उपनिषद इत्यादि शास्त्रों में भी लिखा गया है, वही सब मैं भी जानता हूँ कि यह संसार सविकल्प अंतःकरण से उत्पन्न होता है और सविकल्प के नष्ट होने पर विनाश को प्राप्त हो जाता है। अर्थात अंतःकरण के नष्ट होने पर जो है इसका विनाश हो जाता है, ठीक है। फिर इतना सब जानने पर भी मेरा मन जो है विश्रांत नहीं हो पा रहा, अर्थात शांत नहीं हो पा रहा है। अतः आप ऐसा उपदेश दीजिए जिससे मेरा मन विश्रांति को प्राप्त हो सके। अर्थात सुख जी कह रहे हैं कि आप लोगों ने जितना भी उपदेश बताया इस संसार को लेकर, मोक्ष को लेकर, जितनी भी बातें कही, वो सारी चीजें उपनिषद, वेद, इन सब में लिखा गया है, ठीक है। फिर भी मैं ये सब चीज जानता हूँ कि अंतःकरण से ही जो है संसार की उत्पत्ति होती है, प्रलय काल से ये जो है चला आ रहा है, प्रलय काल जब का नाश होगा तभी इसका नाश होगा, निर्विकार ब्रह्म की ही सत्ता व्याप्त है, ये सब चीज तो मैं जानता हूँ। लेकिन इन सब चीजों को जानने के बाद भी मेरा मन जो है वो शांत नहीं हो पा रहा है। तो आप कुछ ऐसा उपदेश दीजिए, ऐसा ज्ञान दीजिए जिससे मेरा मन जो है शांत हो जाए। इस तरीके से वो राजा जनक जी से बोल रहे हैं, ठीक है। फिर जनक जी का यहाँ पर कथन है, वो बोलते हैं कि जो ज्ञान आपने स्वयं प्राप्त किया है और वही ज्ञान आपने गुरुमुख से भी सुना, उस ज्ञान से परे कोई अन्य ज्ञान नहीं है। ये ज्ञान यहाँ पर लिखा है, ज्ञान हो जाएगा, ठीक है, ज्ञान। अर्थात इस ब्रह्मांड में वही एक अविच्छिन्न सर्वव्यापक चेतन मात्र पुरुष है, उससे अन्य और कुछ नहीं है। अर्थात यहाँ पर जनक जी जो है सुख जी को कहते हैं कि जो ज्ञान आपने स्वयं से प्राप्त कर लिया, आपने गुरुमुख से भी सुना, अर्थात अपने पिताजी से भी सुना, ठीक है, उस ज्ञान से बढ़कर कोई दूसरा ज्ञान है ही नहीं बोल रहे हैं। इस ब्रह्मांड में केवल एक ही ईश्वर की सत्ता व्याप्त है, ठीक है, वो है निर्विकार ब्रह्म, उनसे बढ़कर कोई भी नहीं है। अर्थात तत्र निरतिशयम सर्वज्ञ बीजम। कौन से नंबर का सूत्र है योग दर्शन में, बताइए आप लोग।
किसी को याद है?
मैम 25 समाधि पाद।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो यहाँ पर वही चीजें बोली जा रही है कि आप सब कुछ जानते हैं, आपने अपने गुरु से यानी अपने पिताश्री से भी जो कुछ सुना वो सब आपको पता है, केवल आपके सामने जो है माया के कारण आप इसको जानने, आपके मन में जो है डाउट है बोल रहे हैं। ठीक है, इस संसार में केवल एक ईश्वर की ही सत्ता व्याप्त है, जो भी जानने योग्य वस्तु है वह आपने जान ली है, अब कुछ भी शेष नहीं रह गया, यानी कि कुछ भी जानने योग्य शेष नहीं रह गया है, इसलिए कोई और भी जानने योग्य वस्तु है ऐसी भ्रांति का त्याग कर दीजिए, क्योंकि आप मुक्त हो चुके हैं। यानी कि आप ऐसा सोच रहे हैं कि मुझे और कुछ भी जानना है और जो बातें मैं नहीं जान रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है, आप सब कुछ जानते हैं। जो ये संदेह है, जो ये भ्रम का जाल है, उसको दूर करिए, आप मुक्त हो चुके हैं। ठीक है, ऐसा बोल रहे हैं जनक जी। किसको? सुख जी को। जनक का कथन सुनकर सुख के सभी संदेह, शोक, भय इत्यादि जो है नष्ट हो जाते हैं, यानी कि खत्म हो जाते हैं। जो भी उनको डाउट रहता है, जो भी शोक रहता है कि मैं कुछ चीजों को नहीं जान पा रहा हूँ, भय रहता है, तो वो सब चीज जो है खत्म हो जाता है और वे शांत होकर उस परमात्मा तत्व को प्राप्त करने में 10,000 वर्ष तक निर्विकल्प समाधि में स्थिर हो गए। ठीक है, यानी कि उनके मन का जो है डाउट जो है दूर हो गया, जो भी संदेह था, जो शोक था, भय था, है ना, वो सब चीज दूर हो गया और उनका मन शांत हो गया। उसके बाद वो परमात्मा तत्व में विलीन हो गए, अर्थात 10,000 वर्ष तक वे समाधि में स्थिर हो गए। वो भी कौन सी समाधि? निर्विकल्प समाधि। ठीक है, क्लियर है यहाँ पर, यहाँ तक स्टोरी समझ में आई सभी को?
जी मैम।
मैम इस स्टोरी को हम थोड़ा थोड़ा करके लिख सकते हैं?
हाँ, आप लोग इसको बस समझिए और क्या बोलते हैं, ध्यान रखिए इसमें। जैसे कि क्वेश्चन आ सकता है कि राजा जनक जी ने सुख जी को कितने दिन तक वेट कराया, है ना, उनके धैर्य की परीक्षा ली, तो कितने दिन तक की उनको प्रतीक्षा कराया, तो 21 दिन टोटल।
20।
अगर हम, हाँ, टोटल 21 दिन।
हाँ, 21।
और अगर ऐसे देखें तो 7 दिन द्वार पर, 7 दिन आंगन में और 7 दिन अंतापुर में। तो ऐसे क्वेश्चन भी बन सकते हैं कि अंतापुर में कितने दिन तक प्रतीक्षा कराया या 7 दिन तक कहाँ कहाँ प्रतीक्षा कराया, ऐसे करके वो कूट में दे सकते हैं। ठीक है, और किन किन प्रश्नों को पूछा गया, इस तरीके से। वैसे इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, लेकिन आप लोग इसको स्टोरी फॉर्म में याद रखें कि ऐसा ऐसा हुआ है। और ये सारे जो स्टोरी है क्यों सुना है, किसको सुनाया जा रहा है? प्रभु श्री राम जी को सुनाया जा रहा है। जब उनके मन में भी ऐसे ही क्वेश्चन उठे कि ये सब जो है नष्ट हो जाने वाला है, तो इन सब चीजों की क्या आवश्यकता, तो वहां पर विश्वामित्र जी बोल रहे हैं कि जिस तरीके से आपके मन में ये प्रश्न उठे हैं, उसी तरीके से वेदव्यास जी के जो पुत्र थे सुख जी, उनके मन में भी इसी तरीके से डाउट उत्पन्न हो रहे थे, इसी तरीके से प्रश्न उत्पन्न हो रहे थे।
ठीक है, तो उनको जानने के लिए फिर वो इधर उधर भटकते रहते हैं। उसके बाद राजा जनक जी के पास जाते हैं और जब उनसे सारे उपदेश सुनते हैं उसके बाद उनका मन जो है शांत हो जाता है। उसी तरीके से आप भी अपने मन से जो भ्रम है, जो संदेह है, उसको हटाइए, आप सब कुछ जानते हैं। ऐसा करके वहां पर जो है एग्जाम्पल दे रहे हैं सुख जी का, ठीक है, भगवान राम को कौन, विश्वामित्र जी। ठीक है,
यस।
चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आप लोग खुद से पढ़ेंगे ना तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। चलिए यहाँ पर हम देखते हैं मुक्ति के चार द्वारपाल, स्वतंत्रता के चार स्तंभ। कौन से प्रकरण में इसका वर्णन किया गया है बताइए?
मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण।
मोक्ष प्रकरण।
दूसरे।
हाँ, नीचे तो लिखा हुआ है, मैंने आप लोगों को दिखा भी दिया। <laughs> चलिए ठीक है, तो यहाँ पर मुक्ति के जो चार द्वारपाल बताए गए हैं कौन कौन से हैं? सम है, विवेक, संतोष, साधु संग। ठीक है, अर्थात शांति है, सम अर्थात शांति, विवेक अर्थात विचार, और संतोष जो कि संतोषाद उत्तम सुख लाभा, संतोष से बड़ा मतलब जो संतोषी व्यक्ति है इस संसार का सबसे सुखी व्यक्ति है। और सत्संग अर्थात साधुओं का संग करना चाहिए। ठीक है, अच्छी संगति करनी चाहिए, अच्छे लोगों से मित्रता करनी चाहिए, जिससे हम मोटिवेट होकर अपने जीवन में अच्छे कार्य कर सकें। और हमें साधुओं का संग कभी भी नहीं त्यागना चाहिए, चाहे कैसी भी विकट परिस्थिति क्यों ना हो। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आता है कि मुक्ति के चार द्वारपाल कौन कौन से हैं या फिर स्वतंत्रता के चार स्तंभ कौन कौन से बताए गए हैं। तो सम है, विवेक है, संतोष और साधु संग। सीक्वेंस में याद रखेंगे आप लोग। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, समय हो चुका है, तो हम इसको कल करेंगे। इसका डिटेल में अध्ययन कल एक एक करके पढ़ेंगे कि सम क्या है, विचार क्या है, संतोष क्या है। ठीक है, संतोषी व्यक्ति को कैसा होना चाहिए, शांत पुरुष कैसा होता है, जो विवेक बुद्धि वाला व्यक्ति होता है उसको कैसे होना चाहिए, जो अविवेकी होता है वो कैसा होता है। ठीक है, साधुओं की संगति कैसी होनी चाहिए, इस तरीके से हम इसको कल डिटेल में देखेंगे। चलिए, क्लियर है?
यस।
मैम एक क्वेश्चन था।
हाँ जी, बोलिए।
महर्षि वेद व्यास जी के पुत्र थे जो शुक, वो तो उसमें आ रहे होंगे क्या द्वापर युग में?
यहाँ पर एग्जाम्पल दे रहे हैं ना, उनकी स्टोरी बता रहे हैं प्रभु श्री राम जी को।
कि विश्वामित्र जी बोल रहे हैं कि जैसे आपके मन में प्रश्न उठा है वैसे ही जो क्या बोलते हैं वेद व्यास जी के पुत्र को जो है हुआ था। तो वेद व्यास जी केवल क्या बोलते हैं भगवान कृष्ण के समय से ही थोड़ी थे, वो तो बहुत समय से चले आ रहे हैं ना। पहले के जो ऋषि मुनि होते थे वो तो बहुत सालों सालों तक जी रहे होते थे। एक सेकेंड, हाँ सर रिकॉर्डिंग ऑफ कर दीजिए। मैम जुड़े हैं क्या MDYA team से? चलिए ठीक है, आप अपने क्वेश्चन और किसी के कुछ डाउट हैं पूछ लीजिए। प्रियंका जी आपने हैंड रेज किया हुआ है।
मैम।
हाँ दीपाली जी।
मैम ये आपने बोला कि ये सब मुमुक्ष व्यवहार प्रकरण प्रकरण में आएगा, ये आचार्य का जो आख्यान है।
हाँ,
पर जो इस स्टोरी के तो स्टार्टिंग में लिखा था वैराग्य प्रकरण, तो फिर वो
स्टोरी के स्टार्टिंग में मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण तो लिखा हुआ है।
नहीं नहीं नहीं, जो राम जी का जो शुरू हुआ ना स्टोरी, वहां पे आगे वैराग्य प्रकरण कुछ तो भी लिखा था।
हाँ हाँ, तो वैराग्य प्रकरण में वो क्या बोलते हैं क्वेश्चन करते हैं, लेकिन उनका आंसर जो है दूसरे उपदेश में दिया जाता है विश्वामित्र जी के आदेश पर। ठीक है, आप पढ़िएगा PDF, एक सेकंड रुकिएगा ना।
अच्छा। जी जी।
ठीक है, तो क्लियर है दीपाली जी?
Yes ma'am.
वैराग्य, हाँ वैराग्य प्रकरण में वो क्वेश्चन करते हैं, फिर दूसरे मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण में विश्वामित्र जी के आदेश पर वो गुरु वशिष्ठ जी उनको उपदेश देते हैं। ठीक है।
वो एक बार और स्टोरी पढ़ेंगे ना तो वो और अच्छे से समझ आ जाएगा।
हाँ मैं आपको PDF send की हुई हूँ, आज तक जो पढ़ाने वाली थी उसको मैं पूरा सेंड कर दी थी, आप देखिएगा उसको।
जी जी। Okay ma'am, okay.
चलिए, हाँ सहदेव जी कुछ बोल रहे हैं। जी बोलिए।
मैम मेरा नंबर ये ग्रुप में ऐड नहीं है मैम, तो कृपा करें मैम।
अच्छा, आपने फॉर्म फिल कर दिया है?
आप फॉर्म फिल कर दिया मैंने, फीस कर दी मैम, 2 दिन हो गए। और मेरे पास क्लास का कोई कोई लिंक नहीं है मैम, और वो PDF है वो भी सेंड कर देना मैम।
ठीक है, हो जाएंगे आप।
तो आपको अभी लिंक कहाँ से मिली आज की क्लास की?
अभी सर ने भेजा था सर मैम।
अच्छा ठीक है, तो आप ऐड हो जाएंगे, ठीक है।
वो
हाँ
हाँ जी मैम, और जितनी भी जब से क्लास स्टार्ट हुई है वो पीडीएफ मैम सेंड कर देना प्लीज।
ठीक है, ठीक है, आप ग्रुप में ऐड हो जाएंगे तो आपको कर दिया जाएगा।
ठीक है ma'am, thank you ma'am. Thank you.
Okay welcome. चलिए शांति पाठ कर लेते हैं। जय जी शांति पाठ कराइए। अच्छा सहदेव जी ही करा रहे हैं, चलिए ठीक है आप कराइए।
नहीं आप ही कराओ मैम।
चलिए आप ही कराइए सहदेव जी।
ना जी मैम, आज आप ही कराओ मैम। <chuckles>
चलिए जया जी आ जाइए सामने।
Yes ma'am. <clears throat> कमर गर्दन सीधी, आंखें कोमलता से, पूरा ध्यान सांसों के ऊपर। एक ओमकार और शांति मंत्र के लिए आ जाएंगे। लंबी गहरी सांस खींचे। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। हाथों को रब करें, गर्माहट आंखों पर लगाकर धीरे धीरे आंखों को खोलेंगे। हरिओम। Thank you ma'am.
Hariom सभी को, आपका दिन शुभ हो, संध्या शुभ हो। चलिए कल मिलते हैं, पढ़कर आइएगा, क्वेश्चन आंसर करेंगे कल हम।
हरिओम मैम, प्रणाम मैम।
हरिओम मैम।
हरिओम। सभी लेफ्ट हो जाइए, रिकॉर्डिंग अपने आप ऑफ हो जाएगी। सीमा जी लेफ्ट हो जाइए। सीमा जी मेरी आवाज आ रही है?
जी मैम।
जी लेफ्ट हो जाइए।
Okay ma'am.